अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स तो जी आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार कढ़ाई गोश्त की रेसिपी। यहाँ पे मैंने एक से दो किलो चिकन ले लिया है। अब मैं आपको इसको वॉश करने का बहुत ही आसान तरीका बताऊँगी। इसमें हम ऐड कर देंगे पानी, जिसमें सिर्फ़ ये चिकन डूब जाए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे विनीगर। वन से टू टेबल स्पून हमने इसमें विनीगर ऐड कर देना है। साथ ही हम इसमें वन टेबल स्पून नमक ऐड कर देंगे और इसको एक से आधे घंटे के लिए इसी पानी में छोड़ देंगे। यहाँ पे एक घंटा हो चुका है। अब हम इसको वॉश कर लेंगे। आप इसको इसी पानी में वॉश कर सकते हैं। यहाँ पे देखें जी, मैंने गोश्त को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और इसको अब हम खुश्क होने के लिए रख देंगे। अब हम ले लेंगे तीन प्याज दरमियाने साइज़ के। साथ ही हम ले लेंगे एक लहसुन और थोड़ा सा अदरक भी ले लेंगे। अदरक आपने ज़्यादा डालना है, आप ज़्यादा डाल सकते हैं। प्याज को मैंने कट कर लिया है और साथ में मैंने लहसुन को भी कर लिया है। इन इन तीनों चीज़ों को कट करने के बाद आपने धो के यूज़ करना है। तो जी अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और उसमें हम ऐड कर देंगे वन से टू कप ऑयल के ऐड करेंगे। साथ ही हम उसमें प्याज भी ऐड कर देंगे और इसको लाइट सा पिंक करना शुरू कर देंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये हाफ़ से ज़्यादा फ्राई हो चुके हैं और बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। अगर आप फूडी हैं तो आपको ये खुशबू बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगेगी। यहाँ पे हो गए हैं प्याज ब्राउन। इससे ज़्यादा ब्राउन किए तो ये जल जाएँगे। अब हम इसको एक जग में डाल लेंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। वहाँ पे हमने जो गर्म ऑयल छोड़ा हुआ था प्याज़ों वाला, उसी में ही हम ऐड कर देंगे चिकन और चिकन को हम इसमें पिंक करना शुरू कर देंगे। चिकन को हमने काफ़ी अच्छी तरह से भूनना है और अगर ये नीचे लगने लग जाए तो हमने इसमें पानी ऐड करना है और इसी तरह हम कोई एक से आधे घंटे के लिए इसको अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जो इसमें जो स्मेल आती है वो ना आए। प्याज ठंडे हो चुके हैं, अब हम इसमें अदरक ऐड कर देंगे और साथ ही हम इसमें लहसुन भी ऐड कर देंगे और बहुत थोड़ा सा पानी डाल के इसमें हम इसको ब्लेंड कर लेंगे। यहाँ देखें कितना प्यारा ये अच्छी तरह से इसका पेस्ट बन चुका है। अब हम चिकन में ऐड कर देंगे वन से टू टेबल स्पून नमक के और नमक डाल के इसकी बुनाई करेंगे। जो लोग नमक कम खाते हैं वो कम नमक ऐड कर सकते हैं, जो ज़्यादा खाते हैं वो ज़्यादा ऐड कर लें। बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है, उम्मीद है आप लोगों को भी आ रही होगी। यहाँ पे देखें ये अच्छी तरह से भुना जा चुका था। अब हम इसमें सारा पेस्ट ऐड कर देंगे।
और इसकी फिर से बुनाई शुरू कर देंगे। दूसरी तरफ हम पाँच से छः टमाटर ले लेंगे। मैंने यहाँ पे छः लिए हैं और मैंने इनको भी ब्लेंड कर लिया है। इनका पेस्ट बना के रख लेना है आपने। और जब लहसुन और अदरक के पेस्ट में चिकन को अच्छी तरह से भूनें और जब वो अच्छी तरह से भून जाए फिर उसमें हम इस टमाटर का पेस्ट भी ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद भी हम इसकी बुनाई करेंगे। अब हम यहाँ पे एक बड़ी प्याली दही की ले लेंगे और आप किसी भी ब्रांड का कढ़ाई मसाला ले सकते हैं।
मैंने इसमें तीन से चार चम्मच ऐड कर दिए हैं। हम इसको दही में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मैंने यहाँ फ्रीज़र वाली दही ली है, आप फ्रेश भी ले सकते हैं। तो मैं इसको छोड़ रही हूँ यहाँ पे ही। आगे चलते हैं। ये देखें गोश्त तकरीबन गल ही चुका है। अब हम इसमें ये दही और साथ इसका मसाला जो हमने इसमें ऐड किया था ऐड कर देंगे और फिर इसको हमने अच्छी तरह से भूनना है यहाँ तक कि दही का पानी खुश्क हो जाए। बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है, उम्मीद है आप लोगों को भी आ रही होगी। यहाँ पे आप देखें गोश्त तकरीबन पक ही चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार मेथी दाने को। मैंने यहाँ पे ज़्यादा ऐड किया है क्योंकि चिकन ज़्यादा था। इससे जो खुशबू है ना बहुत ही ज़्यादा प्यारी आएगी। और इसके बाद हम डाल देंगे एक चुटकी ज़ाफ़रान की। आप चाहे तो ये ज़ाफ़रान दम लगाते हुए भी डाल सकते हैं, बहुत ही मज़े की खुशबू आएगी। यहाँ पे आप देखें तकरीबन मैंने इसको एक से आधे घंटे से इसको भून रही हूँ और ये जो चिकन है ना वो आपको पता है कितनी जल्दी पक जाता है। अब आप यहाँ देख रहे हैं ये तकरीबन पक ही चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया और तीन से चार हरी मिर्च इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप लोग स्पाइस तेज़ खाते हैं तो आप एंड पे ब्लैक पेपर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम हरी मिर्चें भी ऐड कर देंगे और साथ ही हम इसमें धनिया भी ऐड कर देंगे। इसके बाद हमने इसको लगा देना है पाँच से दस मिनट के लिए दम पे। दस मिनट हो चुके हैं, अब हमने खोल दिया है दम। आप देखें किस कदर मज़े की खुशबू आ रही है। अब हम इसको एक बर्तन में डाल लेंगे। अब आप डिश की फ़ाइनल लुक देखें। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। बहुत शुक्रिया। और खाने से पहले हमेशा बिस्मिल्लाह पढ़ लें।